तो दोस्तों अगर आपके पास भी है automatic washing machine और कपड़े धोते वक्त आपके कपड़ों पर detergent powder के दाग रह जाते हैं यानि कि surf के दाग रह जाते हैं अगर आपके कपड़ों पर तो आज की ये वीडियो केवल आप लोगों के लिए हैं क्योंकि आज मैं बताने वाला हूँ कि कि दोने हैं ताकि आपके कपड़ों पर दाग ना रहे तो दोस्तों मेरे पास में हैं सेमसेंग की automatic top loaded washing machine 7kg के वेरियंट के अंदर तो दोस्तों मेरे पास काफी कमेंट आये हैं कि liquid wash कहां पर हमें apply करना है कैसे उसको use करना है तो आपको जो ड्रम के अंदर softner dispenser नजर आ रहा है यहां पर तीन होल नजर आ रहे हैं तो अगर आप liquid wash उस करते हैं या जैसे की easy या फिर कोई softner use कर रहे हैं तो आपको यहां पर इस तीन होल के अंदर drum के यहां पर उसको apply करना है जो तीन होल दिये हुए इसके अंदर और एक बार और मैं इसका drum दिखायता हूं इसके अंद जो आपस में इसे घूमते मशिन में और यह जो पूरा टब है वो दोनों तरफ इस तरह से घूमता है और साथी साथ इसका पूरा ड्रम भी जो है घूमता है दोस्तों washing के टाइम पर तो दोस्तों सबसे पहले हमें आप पर machine को power button जो है इसको प्रेस करके on कर लेना है machine को और machine होने के बाद में कुछ setting करनी होगी हमें जो कि मैं अब आपको साथ साथ आगे बताता जा रहा हूं और इस machine में अगर आपको cycle change करना है तो आपको मैंने बताया था पुराना वीडियो देख सकते हैं यह cycle वाला बटन है इसको प्रेस करके आप इसका cycle change कर सकते हैं mode change कर सकते हैं और detail से देखने के लिए link description में आप मेरा वीडियो देख सकते हैं पहले वाला अब अगर दोस्तों आपके कपडों की दुलाई के बाद में अगर कपडों पर detergent powder के या सर्फ के दाग रह जाते हैं तो आपको करना यह है कि हमें पहले machine में सर्फ डाल करके पानी भर लेना है ताकि हमारा जो सर्फ है detergent powder पानी के अंदर आसानी से घुल जाए तो सबसे पहले जो इसका जो detergent powder का box से उसमें detergent डाल देना है वो उसको बंद कर देना है दोस्तों यहाँ पर उसके बाद में हमें इसका जो cover है इसको बंद कर देना है cover बंद करने के बाद में अभी हमे इसके अंदर पानी एंटर करना है बिना कपड़े डाले ताकि जब हम कपड़े डाले उससे पहले जो है पानी के अंदर हमारा पूरा जो डिटर्जन पाव्डर है अच्छे से घुल जाए ताकि कपडों पर दाग रहने के जो चांस है बिलकुल खतम हो जाए तो आपको भी ऐसे ही करना है तो इसके लिए करना यह है दोस्तों कि आपको वाटर लेवल वाला बटन है इसे आपको वाटर लेवल सेलेक्ट करना है लेकिन उससे पहले जो इसका वाश टाइम है इसको आपको स्टार्टिंग वाले स्टार्टिंग वाले स्टार्टिंग पर में तो सब्सक्राइब करने के बाद में स्टार्ट बटन इस पर क्लिक कर देना है और याद रखे कि अभी तक हमने जो है कपड़े मसीन में डाले इससे क्या होगा दोस्तों कि हमारा कपड़े डाले विना यहांने डिटरजेंट पावडर जो इसके डालने के बाद में पाणी आना स्टाट हो जाएका मसीन में आप देख सकते हैं मसीन इस्टाट हो गई है अभी तक कोई कपड़े मशिन के अंदर नहीं है अब यहां SE मशिन के अंदर पाणी अन्दर फमार तोड़ी जिर में मशिन जिर में जोड़े के अंदर कपड़े डालने से पहले ही घुलना स्टार्ट हो जाएगा पूरा जो डिटर्जेंट है उसके दाने जो है वो अच्छे से पानी के अंदर घुलना स्टार्ट हो जाएगे तो जितना हमने वाटर लेवल सेलेक्ट किया उतना पानी पहले मशीन में भरेगा और उसके बाद में मशीन को चालू रखना है हमें ताकि मशीन पहले बिना कपड़ों के ही वोशिंग स्टार्ट कर दे एक से दो मिनट तो उससे क्या होगा कि आपका जो मशीन है उसके अंदर जो है आपका पूरा डिटर्जेंट पाउडर अच्छे से घुल जाएगा तो आपके कपड वीडियो को ताकि आप लोगों को जो है यहाँ पर आगे से मैं थोड़ा दिखा पाऊं पानी भरने के बाद से तो मसीन में पानी आना इस्टार्ट हो चुका है और आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि मशीन में पानी हमारा काफी अभी धिरे-धिरे भरना दोस्तों हमारी मशीन में पानी जो है हमने जो रहाटरर लेवल सॉलेक्ट कीया ता उसके अपर मशीन पानी ले लिया है और अब मश्तक्त पानी लेने के बाद में जो है अभी यहाँ बिना कपड़ों के ही मशीन घूमना इस्टार्ट कर देगी तो जब इसक Kratt हो जैएगी तो इससे होगा यह कि जो आपकी डिटर्जेंट था वो पानी भरने तक जो गला वो तो है साथ ही साथ में जो बचा हुआ डिटर्जेंट है वो भी पूरा मशीन में अच्छे से गलना इस्टार्ट हो जाएगा और मशीन इसके पानी के अंदर अच्छे से घुल जाएगा तो और हमारे कपड़ों पर दाग नहीं रहेंगे तो थोड़े देर मशीन घूमने के बाद में आपको क्या करना है या पर श्टार्ट बटन को दुबारा इसको प्रेस करके और मशीन को रोक देना है उसके बाद में आपको इसका कवर ओपन करके और जो आपके कपड़ें जो में हमने इसके अंदर डाल दिए वो सब डालने के बाद में हमें कवर बंद कर देना है फिर से जो मशिन का स्टाट बटन है उसको प्रेस करने से पहले आपको कुछ setting यहाँ पर करनी है जो कि मैं आपको आगे इस वीडियो में दिखा करना चाते हैं वह सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद में जो मॉंसन बटन है आपने पूछा थे कि मॉंसन बटन क्या काम करता है तो यहां पर मैं 15 पर मॉंसन बटन को क्लिक कर देता हूं इससी यह होगा कि जब कपड़े धुलने के बाद में जब ड्राइ होंगे तो 15 मिनट एडिसनल स्पिन होगा जिससे कि आपके कपड़ों का जो पानी है वह बहुत अच्छे से बाहर निकल जाएगा और कपड़े अच्छे से ड्राइ हो जाएंगे और यह सब करने के बाद में आपको स्टार्ट बटन प्रेस कर देना है और प्रेस करने के बाद में आपकी मसीन जो है फिर से स्टार्ट हो जाएगी मशिन की वशिंग जो है फिर से स्टार्ट हो जाएगा आप देख पाने हैं मशिन चालू हो चुकी है तो इसी तरह से दोस्तों आपको अपने कपड़े धोने हैं ताकि आपके कपड़ों पर भी दाग ना रहे detergent को आपको पूरी तरह से पहले गला लेना है machine के अंदर थोड़ा पानी भरके और machine चालू कर देना है ताकि आपका detergent powder पूरी तरह से machine के अंदर गल जाए उसके बाद में कपड़े डालकर आपको machine से कपड़े दोने है ताकि आपके कपड़ो पर दाग लिखने वाला इश्वे वो खतम हो जाए तो दोस्तो वीडियो केसे लगा आपको अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना वीडियो को और साथी साथ अगर आप नए है चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इसी तरह की इन्फोर्मेटिव वीडिय मेरे चैनल पर आती रहती है आप लोगों की हेल्प के लिए और इसी के साथ मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में